तो ये आपके सामने क्वेश्चन है। CBSE के अंदर तो कभी पूछा गया नहीं है, क्योंकि इसका जो मेथड है वो बड़ा लंबा हो जाता है। इसका जो आंसर आता है वो माइनस के कोट थ्री टी आता है। तो आपको फाइंड करना है तो हमें तो ऑलरेडी पता है क्योंकि मैं पहले भी कर चुका हूँ। तो चलिए करते हैं, सॉल्यूशन करते हैं इसका स्टार्ट। तो सबसे पहले इसमें करते क्या है, ये जो आपका x जो भी बराबर आपका फंक्शन t का है, y जो भी फंक्शन आपका t का है, उसमें दोनों तरफ आप स्क्वायर कर लीजिए। जब स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है, उससे फायदा होता है, अंडर रूट हट जाता है हमारा। तो अगर हम यहाँ पर स्क्वायर कर लेते हैं तो x square अगर आप करते हैं तो ये आपका बनता है साइन सिक्सटी और अपॉन में कोस टू टी, ये बन जाता है। ठीक है, तो चलिए इसको डिफ्रेंशिएट भी कर देते हैं और डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको with respect to t, differentiating with respect to t. इसको हम सेपरेटली अलग से बाद में करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा two x d x upon d t, और यहाँ पर आपका आएगा नीचे वाला, ये कि आपका है कोस टू टी, नीचे वाला ऊपर वाले का डेरिवेटिव, ऊपर वाला फंक्शन जो भी है उसका डेरिवेटिव हो जाएगा आपका। इसमें आपका पहले पावर का होगा जो कि सिक्स है, तो सिक्स आगे आएगा, पावर फाइव रह जाएगी, और जो अंदर आपका है साइन टी उसका भी डेरिवेटिव करके मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपका आएगा सिक्स साइन फाइव टी और फिर मल्टीप्लाई में आ जाएगा कोस टी। अब, अब आपका क्या हो जाएगा, माइनस नीचे वाला ऊपर वाला डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाला। अब ऊपर वाला यानी कि आपका लिखा जाएगा ये, और नीचे वाले का डेरिवेटिव, नीचे वाला यानी कि cos two t, cos two t का डेरिवेटिव क्या होता है, पहले तो कोस का करोगे जो कि आ जाएगा आपका माइनस का साइन, और टू टी का भी करोगे, टू टी का करोगे तो टू आएगा, तो माइनस का आएगा इसलिए मैं इसको प्लस कर दे रहा हूँ। और यहाँ पर आपका आएगा साइन टू टी और मल्टीप्लाई में टू और आएगा, तो टू एक काम करूँ मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ पर ऐसे लिख दिया आगे की तरफ, और नीचे वाले का स्क्वायर हो जाता है, तो नीचे वाले का स्क्वायर क्या हो जाता है देख लो आप, नीचे वाले का स्क्वायर हो गया कोस स्क्वायर टू टी, ये हो चुका आपका। ठीक है, अच्छा अब क्या करते हैं इसमें आ, हम दूसरे वाले का भी कर लेते हैं, दूसरा इसका भी कर लेते हैं। तो दूसरे का भी आपका यहाँ पर क्या रहा होगा, आ, दूसरा आपका रहेगा आपका वाई स्क्वायर, ये बनेगा आपका कोस की पावर सिक्स टी अपॉन में अंडर रूट तो हट जाएगा भाई, अंडर रूट आपका हट जाएगा, स्क्वायर करने में तो रह जाएगा आपका कोस टू टी। अच्छा इसका हम यहाँ नीचे लिख देते हैं, तो यहाँ पर आपका टू वाई आपका d y by d t हो जाएगा, क्योंकि कर इसको भी हम विद रिस्पेक्ट टू टी ही रहे हैं। और यहाँ पर आपका अगेन नीचे वाला, तो देखो कोस टू टी रहेगा, ऊपर वाले का डेरिवेटिव, जब ऊपर वाले का डेरिवेटिव करेंगे तो आपका सिक्स आपका बनेगा कोस फाइव टी। अब कोस का करने जा रहे हो तो कोस का आएगा माइनस, तो एक काम करते हैं माइनस माइनस यहाँ आगे लिख देते हैं, इधर माइनस यहाँ लिख देते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं साइन टी, माइनस नीचे वाला ऊपर वाला डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाला। अब ऊपर वाला आपका जो है ये है कोस सिक्सटी और नीचे वाले का डेरिवेटिव, नीचे वाले का डेरिवेटिव आपका हो जाएगा कोस टू टी का हो जाएगा माइनस के साइन टू टी मल्टीप्लाई में टू, तो माइनस का और उसको प्लस कर रहा हूँ और टू मैं लिख देता हूँ आगे और यहाँ लिख देते हैं साइन टू टी, ठीक है। और अपॉन में आपका नीचे वाले का स्क्वायर होता है तो ये हो जाएगा आपका कोस स्क्वायर टू टी। अब आप ये आपकी इक्वेशन वन है, ये आपकी इक्वेशन टू है, आप इसमें इक्वेशन टू को डिवाइड कर दीजिए वन से, तो two equation two divided by one, ठीक है। तो देखते हैं क्या बनता है आपका। तो यहाँ तो देखो टी टी से तो डी टी कटेगा, मतलब यहाँ तो आप डायरेक्ट लिख दो d y by d x, मतलब ऊपर की तरफ ये वाला है आपका जो सेकंड वाला ऊपर की तरफ है, और आपका टू से भी टू कट गया होगा तो मैं इसे डायरेक्टली वाई अपॉन एक्स लिख दे रहा हूँ यहाँ पर। अच्छा, आपका कोस स्क्वायर टू टी भी कट गया होगा तो उसको भी मैं लिख नहीं रहा हूँ, ये भी आपका कट गया होगा। तो ऊपर की तरफ आपका सिर्फ ये बचेगा, तो ये मैं लिख देता हूँ, ये आपका बचता है माइनस के कोस टू टी और आपका यहाँ पर six cos five t multiplied में साइन टी और आपका प्लस का two cos six t and आपका साइन टू टी, ये आपका ऊपर की तरफ रहा होगा। नीचे की तरफ आपका रहेगा ये वाला पोर्शन, तो ये आपका हो जाएगा कोस टू टी मल्टीप्लाइड में six sine five t and cos t plus two multiplied में साइन की पावर है सिक्स और टी और फिर साइन टू टी। अब देखो इसमें से कुछ कॉमन नज़र आ रहा होगा आपको, क्या क्या कॉमन नज़र आ रहा है देखते हैं इसमें। देखो इसमें से आपका एक तो टू कॉमन नज़र आ जाएगा, क्योंकि टू इसमें आपका थ्री, इसमें थ्री, आप इसमें से थ्री और टू बना के कॉमन ले पाओगे, और ये फाइव ये भी आप कॉमन ले पाओगे इसमें से, ठीक है। और नीचे वाले में भी आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा, नीचे में भी आपका टू आएगा और सिक्स को स्प्लिट कर लेना आप टू और थ्री में, तो टू बाहर आ जाएगा और ये साइन की पावर फाइव ये बाहर आएगा, यहाँ पर आपका कॉमन लेते हैं। चलिए नेक्स्ट स्टेप में हम करते हैं, इसको कॉमन लेते हैं तो देखते हैं क्या क्या हमारे पास बचता है। तो सबसे पहले तो ये आपका जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको तो एज it is लिख लीजिए, तो ये हमने लिख देते हैं हम यहाँ पर y upon x d y by d x equals to, अब कॉमन लेना शुरू कर रहे हैं भाई, तो सबसे पहले ऊपर वाले में से लेते हैं हम टू कॉमन और साथ में कोस की पावर फाइव टी, तो ये कॉमन लेते हैं और देखते हैं क्या क्या बचेगा। तो पहले लिख लेता हूँ मैं टू कोस की पावर फाइव टी, तो अब देखते हैं क्या क्या बचता है। तो सबसे पहले देखो माइनस का तो रहेगा ही रहेगा, यहाँ पर आपका थ्री रह गया, मतलब माइनस के कोस टू टी और थ्री है तो थ्री पहले लिख देते हैं, और यानी कि हो जाएगा माइनस का थ्री कोस टू टी और साइन टी, ये लिख देते हैं पहले। तो माइनस का थ्री कोस टू टी और साइन टी, ये हो गया। अच्छा यहाँ से आप देखो कोस की पावर फाइव कॉमन आ चुकी है, तो कोस टी तो रह ही जाएगा और टू जा चुका, तो यहाँ पर रहेगा कोस टी और साइन टू टी, तो यहाँ पर आपका बचता है, और ये प्लस का है भाई, कोस टी और साइन टू टी ये रह जाता है। अब नीचे भी देख लेते हैं नीचे क्या क्या आता है। तो नीचे जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर हम ले रहे हैं टू और साइन की पावर फाइव टी कॉमन ले रहे हैं। तो पहले जो कॉमन ले रहे हैं वो लिख के दिखा देता हूँ आपको मैं कि हमने कॉमन क्या लिया है। यहाँ पर लिया हमने टू और साइन की पावर फाइव टी, ये हमने कॉमन ले लिया है। तो अब देखते हैं क्या क्या बचता है। तो यहाँ पर आपका क्या बचेगा, तो थ्री बचेगा और कोस टू टी बचेगा और कोस टी बचेगा, तो यानी कि थ्री कोस टू टी और कोस टी, तो three cos two t and cos t ये बचता है। प्लस प्लस आगे देखते हैं क्या है, आपका टू जा चुका, साइन की पावर फाइव जा चुका, तो साइन रह जाएगा खाली एक क्योंकि पावर है यहाँ पर सिक्स, तो साइन टी और साइन टू टी रह जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं sine t and sine two t, ठीक है। अच्छा, अब इसमें ना वाई और एक्स को रिटर्न कर देते हैं, करना चाहिए हमें, क्यों और कहाँ से करेंगे, यहाँ से करेंगे। देखिए y की वैल्यू जो है ये है, x की वैल्यू जो है वो ये है आपके, तो करते हैं इसको रिटर्न। तो हम यहाँ पर रिटर्न करते हैं, वैल्यू को लिखते हैं, तो y की जगह हम लिख देते हैं, अच्छा जब हम रिटर्न कर रहे होंगे थोड़ा सा दिमाग में करना है चीज़ें, तो आपका देखिए y अपॉन एक्स है, y upon x आप यहीं से सोच लो क्या होगा। देखिए y, y upon x क्या बनेगा, y upon x अगर आप देखें तो वो आपका ऊपर रह जाएगा कोस क्यूब टी और नीचे रह जाएगा साइन क्यूब टी। तो y upon x की जगह मैं सीधा ये लिख देता हूँ, देखो ना ये कट गया होगा आपका, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कोस क्यूब टी और अपॉन में साइन क्यूब टी। आप सोच रहे हो कि कोट बना दें, नहीं कोट नहीं बना रहे अभी, हम इसको काटेंगे यहाँ पर, हम इसको यहाँ से हम काटेंगे पहले, और यहाँ पर आपका ये अभी आपका चलो लिख देते हैं, इसको ऐसे लिख देते हैं। अच्छा टू से टू भी काट देते हैं अभी, तो चलो टू लिखते ही नहीं है, टू कट गया होगा आपका, ये काट के दिखा देते हैं, काट दिया हमने। अच्छा, और यहाँ पर आपका नीचे साइन फाइव टी है। अच्छा मैं साथ साथ ना यहाँ कुछ करने जा रहा हूँ, उस पर भी ध्यान देना, इकट्ठी कई सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं। ये मैंने वैल्यू रिटर्न करी और साथ साथ मैं पता क्या कर रहा हूँ, ये जो आपका ये आपका जो थ्री है, इस थ्री के मैं दो टुकड़े कर रहा हूँ, और दो टुकड़े कैसे कर रहा हूँ जरा ध्यान से देखना। मैंने एक लिखा है पहले माइनस का टू, तो अगला माइनस का वन रहा होगा कुछ, तो माइनस का टू, और कैसे लिख रहा हूँ cos two t sine t, तो माइनस का कुछ और भी रहा होगा, तो जो माइनस का कुछ और रहा होगा मैंने देखो यहाँ पीछे लिख रहा हूँ, पीछे की तरफ, पीछे की तरफ लिख रहा हूँ मैं, थोड़ा सा पीछे की तरफ जगह चाहिए मुझे थोड़ी सी, तो माइनस का यहाँ से लिखना शुरू करता हूँ। तो माइनस का मैंने क्या लिखा, कोस टू टी और साइन टी, ये लिखा मैंने। अब देखो ना इन को वापस करोगे तो ये वापस आपका माइनस का थ्री ही बन जाएगा। अब आपका ये रह गया। अब इसमें भी मैं कुछ चीज़ें अरेंज कर रहा हूँ, देखो अरेंज में कैसे कर रहा हूँ, क्योंकि फार्मूला तैयार करने जा रहा हूँ तो थोड़ा उसका ध्यान देना आप, क्योंकि मुझे पता है ये फार्मूला तैयार होता है। मैं साइन टू टी को पहले लिखूंगा और कोस टी को बाद में लिखूंगा, फर्क तो कुछ पड़ना नहीं है, पर उससे आपको फार्मूला आसानी से आइडेंटिफाई हो जाएगा। देखो साइन टू टी और कोस टी, अब आप देख सकते हो ये फार्मूला जैसा दिख रहा होगा आपको, ये, ये इस पर ध्यान दें तो ये फार्मूला है।
ये आपका फॉर्मूला है साइन ए माइनस बी का, जहां पर आपका ये जो है आपका ये ए है, ये आपका बी है, आप देख सकते हो ये आपका ए है, ये आपका बी है, तो साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला है ये। ऐसे ही नीचे कर देते हैं, देखिए दो टुकड़े, तो यहाँ भी आपका जो है मैं लिख रहा हूँ टू कोस टू टी और कोस टी। अच्छा मैं इसमें ये साथ साथ ही लिख देता हूँ, इसके साथ साथ मैं लिख देता हूँ यहाँ पर आपका कोस टू टी और कोस टी। ये आप देखो मैंने साथ साथ ही लिखा, इसमें मैंने स्प्लिट किसको किया, इस थ्री को स्प्लिट किया है दो हिस्सों में ऐसे, यहाँ वन है, वन लिखने की जरूरत ही नहीं थी। अच्छा प्लस में पीछे इसको पीछे लेना दो ऐसे ही, ये आपका साइन टी और आपका साइन टू टी, ठीक है। ये आपका ये भी एक फार्मूला जैसा दिख रहा होगा, ये फार्मूला आपका है कोस ए माइनस बी का, तो यहाँ पर कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला लगेगा, तो यहाँ पर भी हम लगाएंगे। अच्छा अब यहाँ पर काफ़ी कुछ काम हो रहा है, ये अगले स्टेप में होगा। अब यहाँ पर आप ध्यान देते हैं तो यहाँ पर कुछ चीज़ें कट जाएंगी, तो ये पूरा पूरा कटेगा, तो यहाँ पर जब पूरा पूरा कटेगा तो यहाँ दो रह जाएगा, क्योंकि यहाँ पर थ्री था या फाइव था, ये भी आपका कटेगा पूरा पूरा, यहाँ पर आपका दो रह जाएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं अब आपका नेक्स्ट स्टेप में क्या क्या बचता है, d y by d x. तो यहाँ बचता है आपका कोस स्क्वायर टी और नीचे आपका रहता है साइन स्क्वायर टी। अब यहाँ क्या क्या चेंजेस होते हैं देखते हैं। देखिए माइनस का टू कोस टू टी और साइन टी, इसको तो ऐसे रहने दो। और आप देखो यहाँ पर साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला बन रहा होगा, तो जैसे मैंने बताया था पिछले स्टेप में भी, तो sine two t minus t हो जाएगा ये, जो कि आप देख सकते हैं कि साइन टी बनेगा और साइन टी अगले स्टेप में हम कॉमन भी लेके दिखाएंगे आपको। और यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर भी देख लेते हैं, यहाँ पर आपका टू कोस टू टी और आपका कोस टी, यहाँ पर आपका हो रहा है cos two t minus t, क्योंकि ये कोस ए माइनस बी का फॉर्मूला है, आप देख सकते हो। तो ये आपका हो जाएगा cos two t minus t, जिसमें कि अगले स्टेप में हम कोस टी कॉमन लेके दिखाएंगे। तो यहाँ पर हम कॉमन लेते हैं। अच्छा जब हम कॉमन लेंगे तो आप देख सकते हो ये एक साइन कट जाएगा, ऊपर वाले में से साइन कॉमन लिया, तो मैं इकट्ठा डायरेक्टली लिख रहा हूँ यहाँ पर। तो एक आपका साइन कट जाएगा, जब आपने इसमें से साइन कॉमन लिया होगा तो ऊपर आपका क्या रहेगा, माइनस का टू कोस टू टी और प्लस वन ये रहेगा। इसी तरह से नीचे से ना कोस टी कॉमन लिया है, कोस टी जब आप कॉमन लेंगे तो ऊपर का जो कोस स्क्वायर है वो आपका कट जाएगा और एक रह जाएगा, तो कोस टी रह जाएगा। इसलिए मैंने पहले नहीं लिखा था, अब लिख के दिखा दिया आपको। और नीचे क्या रह जाएगा आपका टू कोस टू टी और प्लस वन, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर है ना, यहाँ पर भी एक काम करना है, क्योंकि मुझे ऑलरेडी पता है कि इसका जो आंसर है वो माइनस के कोट थ्री टी आता है, तो मैं उसके अकॉर्डिंगली काम कर रहा हूँ। और बेटर होता कि एग्जामिनर भी आपको ये बोल देता कि you have to prove it that it is minus cot three t.
तो ठीक है, आपको बताते हैं इसमें नेक्स्ट क्या कर रहे हैं हम। काफ़ी कुछ काम हो रहा है इस क्वेश्चन के अंदर। तो इसमें जो कोट टू टी है इसका फॉर्मूला खोलते हैं इसके अंदर हम, और कोट टू टी का भी फॉर्मूला कौन सा खोलना है, two cos square t minus one, ये वाला खोलना है आपको। इसका भी फायदा होगा, आप अगले स्टेप में समझ जाएंगे कि क्यों है। यहाँ पर लिखेंगे आप two cos square t minus one, ये हमने फार्मूला खोला है इसका, कोट टू टी का फार्मूला ये खोला है हमने, और ये आपका प्लस वन है ही आगे, ये ब्रैकेट क्लोज। नीचे वाले में इसी, इसी जो आपका ये कोट टू टी जो है इसका साइन में खोला जाएगा फार्मूला, और साइन में होता है इसका one minus two sine square t, तो ये खोला जाएगा यहाँ पर। क्यों खोला जाएगा अभी देखना, अगले स्टेप में आपको और क्लियर हो जाएगा ये। तो यहाँ पर आपका one minus two sine square t ये हमने खोला और प्लस वन। अब आप क्या करें, इस पूरे को अंदर वाले ब्रैकेट को आप एक्सपैंड कर दीजिए, तो ये हो जाएगा कोस टी, और जब इसको आप एक्सपैंड करते हैं तो माइनस टू की मल्टीप्लाई करोगे तो इसके साथ तो हो जाएगा माइनस का फोर कोस स्क्वायर टी, और ये आपका माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस का टू रहेगा, और प्लस का वन है तो प्लस का थ्री हो जाएगा, और आपका नीचे की तरफ साइन टी एंड यहाँ पर आपका टू और यहाँ पर प्लस वन, तो ये आपका थ्री हो जाएगा, और आपका ये हो जाएगा माइनस का फोर साइन स्क्वायर टी। आप इसमें ना कोस टी के अंदर मल्टीप्लाई कर दो आप, जब आप कोस टी के अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो ये बन जाएगा आपका माइनस का फोर कोस क्यूब टी और प्लस का थ्री कोस टी, और अपॉन में आपका क्या हो जाता है थ्री साइन टी और माइनस का फोर साइन क्यूब टी। अगर आप ऊपर वाले में से माइनस अगर कॉमन लें ना, ऊपर वाले में से माइनस कॉमन लें तो ये कोस थ्री टी का फार्मूला है, ये ऊपर आपका कोस थ्री टी का फार्मूला है, और नीचे अगर आप गौर से देखें तो ये साइन थ्री टी का फार्मूला है, तो नीचे साइन थ्री टी हो गया आपका। और जब आप इसको जानते ही हैं कि कोस अपॉन साइन आपका कोट होता है, तो ये माइनस का कोट थ्री टी बन जाएगा, और यही आपका फाइनल आंसर है। फाइनल आंसर को कर दीजिए हाईलाइट। तो काफ़ी लंबा क्वेश्चन था, इसके स्टेप्स आपको याद रखने पड़ेंगे, तो इसकी आप दोबारा जरूर प्रैक्टिस करें।